नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी Special Education के अभ्यर्थियों का आपके अपने YouTube channel Exam Tricky में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं D.Ed Special Education Visual Impairment batch 2019-21, जिनका पेपर था आज 5/7/2021 को, यानी कि जो आपका Common Paper है सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स का। तो दोस्तों किस प्रकार से आपके शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे गए इस पेपर में, तो दोस्तों इन, इन क्वेश्चनों पर मैं बात करूंगा कि आप लोगों में भी ऐसे ही क्वेश्चंस आ सकते हैं जो भी आईडी के स्टूडेंट्स हैं सेकेंड ईयर के। तो दोस्तों फिल इन द ब्लैंक्स जो आपके होंगे वो किस प्रकार से आ सकते हैं, जो आपका Full Form हुआ वो किस प्रकार से आ सकते हैं, तो संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा और पेपर भी आपको दिखाया जाएगा। चैनल पर यदि नए थे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को अपने मित्रों के पास में शेयर जरूर कर दीजिएगा। सभी क्वेश्चन को सॉल्व करके याद कर लीजिएगा, आपको बहुत काम आने वाले हैं आपके आने वाले पेपर्स में। तो दोस्तों देखते हैं क्या पेपर आया था आज और किस प्रकार से प्रश्न आए हुए थे। और जो आपका पैटर्न है, जैसा कि मैंने आपको बता दिया था कि जो आपके क्वेश्चंस किस प्रकार से आएंगे, तो आपके क्वेश्चन का जो पैटर्न है वो उसी प्रकार से रहेगा, लेकिन यहाँ पर आप केवल और केवल शॉर्ट क्वेश्चंस को देखिएगा और लॉन्ग क्वेश्चन में कौन-कौन से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं तो वो देख लीजिएगा। इसके अलावा आप लोग पैटर्न पर बिल्कुल भी ना जाइएगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नेशनल इंस्टीट्यूट जो पेपर कराता है विजुअल इंपेयरमेंट का बैच 2019-21 और एक्सटर्नल एग्जामिनेशन जो कि आज का पेपर है ये, और इसमें पहला जो क्वेश्चन था विकलांग व्यक्ति अधिनियम वर्ष में लागू हुआ, यानी कि देख लीजिए आप अगर हिंदी में नहीं समझ पाते हैं तो कभी-कभी इंग्लिश भी देख लिया कीजिए। पर्सन्स विद डिसेबिलिटी एक्ट के बारे में पूछा गया और आपको सभी को पता है कि पीडब्ल्यूडी एक्ट 1995 में दोस्तों आया और यहाँ पर साफ-साफ दिया हुआ है। दोस्तों जो आपके क्वेश्चंस हैं वो लगभग में ऐसे आ सकते हैं, लेकिन जो आईडी के स्टूडेंट्स का पैटर्न होगा, आप सभी ने पैटर्न अपना देख लिया होगा जो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स थे, तो दोस्तों उनका पैटर्न जो है वो उसी प्रकार से रहेगा। वीआई का पैटर्न थोड़ा सा चेंज है, अभी मैं बता दूंगा आपको कि कहां पर इनका पैटर्न चेंज हुआ है। नेक्स्ट आपसे देख लीजिए, पूछ लिया गया कि आरटीई एक्ट में आर है, बात की गई राइट टू एजुकेशन एक्ट की, जो इसको हम कहते हैं फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन। दोस्तों जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम, जहां पर मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा की बात की जाती है, तो यहां पर पूछा गया कि आरटीई एक्ट में आर दोस्तों क्या है। दोस्तों आरटीई एक्ट में आर क्या है, तो क्या कहेंगे हम, राइट है।
तो इस प्रकार से आपसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। नेक्स्ट आपका देख लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय न्यास अधिनियम में शामिल विकलांगता कुल कितनी है? आप सभी को पता है कि राष्ट्रीय न्यास अधिनियम यानी कि नेशनल ट्रस्ट एक्ट 1999 की अगर हम बात करते हैं तो वहां पर आपको चार दिव्यांगताएं देखने को मिलती हैं। तो इस प्रकार से चौथा क्वेश्चन आपका है, यहां पर आपसे पूछा गया कि मानसिक बीमारी भारत के अधिनियम में शामिल है। तो दोस्तों मानसिक बीमारी जो थी वो पीडब्ल्यूडी एक्ट में भी आपको देखने को मिली थी। आप यहाँ पर पीडब्ल्यूडी एक्ट 1995 लिख सकते हैं। नेक्स्ट आपका आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम आप सभी को पता है कब लागू हुआ, तो दोस्तों 2016 में लागू किया गया rights of person with disability act. Next हम बात करते हैं जो आपके फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस कुछ इस प्रकार से थे। आरपीडब्ल्यूडी एक्ट का पूरा नाम यानी कि आपसे Full Form भी पूछ रहा है और यही Full Form आपको उठा करके ट्रू एंड फॉल्स में रख दिया, यानी कि rights of person with disability act है या नहीं है, ऐसे भी आपसे पूछ सकता है। और यहाँ पर आपसे क्या कहा गया है, आरपीडब्ल्यूडी एक्ट का पूरा नाम, तो यहाँ पर आप केवल और केवल लिख देंगे rights of person with disability act, आपका पूरा हो जाएगा। इसी प्रकार से सारे क्वेश्चंस आप यहाँ पर चौथा क्वेश्चन देख लीजिए, मैंने अभी आपसे बताया कि मानसिक बीमारी भारत के पीडब्ल्यूडी एक्ट में शामिल है या नहीं है, ये आपसे सही गलत पूछ लिया गया। और इसी प्रकार से आपसे क्वेश्चंस ये पूछ लिए गए जो कि 15 नंबर के क्वेश्चंस थे। और इसके बाद में जो सी सेक्शन था यहाँ पर, यहाँ पर इनसे पूछा गया सारी की सारी Full Forms. और आईडी के जो स्टूडेंट्स हैं Full Forms जरूर तैयारी कर लीजिएगा, क्योंकि आप सभी के जो पेपर्स हैं उनमें Full Form जरूर आएगी, Full Form जरूर आएगी। तो ये ना सोचिएगा कि Full Form नहीं आएगी, फिल इन द ब्लैंक्स के रूप में आ सकती है, ट्रू फॉल्स के रूप में आ सकती है। आपसे पूछ लेगा कि आर का अर्थ क्या है, आरटीई एक्ट में आर क्या है, एनपी एक्ट में एन क्या है, आईपी में आई क्या है, कुछ भी आपसे पूछ सकता है। तो दोस्तों Full Form जरूर तैयार कर लीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइएगा, जहां पर आपको लिंक मिल जाएगी काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस की और काफ़ी सारी पीडीएफें वहां पर आपको मिल जाएंगी। तो दोस्तों यहां पर अगर हम Full Forms की बात कर लेते हैं तो आपको सभी को पता है rights of person with disability act, PWD का मैंने आपको काफ़ी बार बताया है। और आप सभी अगर आपको पता है तो तुरंत कमेंट सेक्शन में जाइए और सभी Full Forms की जो जितनी भी फुल फॉर्म्स यहाँ पर दी हुई हैं इनको आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। बाकी एनईपी का आप सभी को पता होगा, national policy of education, RT act, right to education act और आईपी यानी कि इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन प्रोग्राम। इसके बाद में आप लोगों से दोस्तों पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर दस क्वेश्चन पूछे गए हैं और पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपको थोड़ा धुंधला है लेकिन मैंने पढ़ लिया था दोस्तों। पहला क्वेश्चन था विशेष शिक्षा को परिभाषित कीजिए। पहला क्वेश्चन क्या था? विशेष शिक्षा को परिभाषित कीजिए। इसी प्रकार से दोस्तों इक्वल जेंडर की दूसरे क्वेश्चन में बात की गई और सामान्य शिक्षा के उद्देश्य पूछे गए। चौथा क्वेश्चन आपसे पूछा गया कि स्कूल संगठन और प्रशासन के सिद्धांत क्या हैं। इसी प्रकार से आपके ये क्वेश्चंस दस क्वेश्चंस आपके पूछे गए, लेकिन जो आईडी के स्टूडेंट्स हैं इनके जो क्वेश्चंस की संख्या है वह चेंज कर दी जाएगी यहाँ से और उनके पाँच नंबर के भी क्वेश्चंस आएंगे। और यहाँ आप देख सकते हैं कि आपसे दस नंबर में आदर्शवाद पूछा गया और ये सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे गए जिनमें से एक क्वेश्चन करना था। तो सभी लोग तैयार कर लीजिएगा, जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं इनको तैयार कर लीजिएगा अच्छे से, और जो भी आपके प्रीवियस ईयर के पेपर्स हैं इनको देख लीजिएगा, इनसे भी क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, और नेक्स्ट वीडियो आपके लिए अपलोड की जाएगी पार्ट टेन की, यानी कि जो शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस पार्ट टेन का चल रहा है वहां पर आपका पार्ट टेन होगा, तो उसकी वीडियो कुछ ही देरों में अपलोड कर दी जाएगी, जहां से आप अधिक प्रश्नों को देख सकेंगे। मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।